नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल शास्त्री स्वागत करता हूं आपका। दोस्तों, आज हम teacher yog kundli के अंदर कैसे देखते हैं इसके ऊपर चर्चा करने जा रहे हैं। मैं आपको बताऊंगा कि teacher yog को कुंडली के अंदर कैसे देखा जाता है। आप में से बहुत लोग ये जो अभी स्टडी कर रहे हैं, जो teacher या जिसे अध्यापक भी बोला जाता है, उसकी तैयारी कर रहे हो या वो बनना चाहते हो, तो कुंडली के माध्यम से आप बहुत आसानी से पता चल कर सकते हैं। अगर आपके कुंडली के अंदर बहुत अच्छे योग हैं तो आप डेफिनेटली teacher बन सकते हैं। यानी अगर आपको लग रहा है कि योग आपको, नक्षत्र आपको, ग्रह आपको सपोर्ट कर रहे हैं, आपको कुंडली के अंदर अच्छे योग बनते दिखाई देखे जा रहे हैं या दिखते हैं, तो आपको डेफिनेटली तैयारी करनी चाहिए। तब आप ये समझ सकते हैं कि teacher के हंड्रेड परसेंट आपके योग होंगे। तो सबसे पहले आइए समझ लेते हैं। देखिए, teacher yog, teacher yog के अंदर अध्यापक योग जो होता है उसमें गुरु और बुध, दे ये जो दो ग्रह हैं ये बहुत ही एक अहम भूमिका निभाते हैं। पहले मैं आपको बताना चाहूंगा, क्योंकि गुरु जो है ज्ञान का कारक है। गुरु जो है ज्ञान के साथ साथ विद्वान के कारक माने जाते हैं। इसी प्रकार बुद्धि जो है बुद्ध बुद्धि के कारक है, पढ़ाई के कारक है और शिक्षा के कारक है। तो कुंडली के अंदर अगर दो ग्रह ये स्ट्रोंग हो गए तो आपको डेफिनेटली आप ये समझ लीजिए <clears throat> फिर आपके चांसेस काफी अच्छे होंगे, पर उनकी कुछ कंडीशन है। मैं आपको फिर बता दूं, कुंडली के अंदर गुरु जो कि ज्ञान के कारक होते हैं, शिक्षा के भी कारक होते हैं और साथ ही साथ तमाम ज्ञान से रिलेटेड जो भी चीजें होती हैं उन सबके जो कारक होते हैं वो गुरु होते हैं। बुध से आपको बुद्धि देखी जाती है, पढ़ाई देखी जाती है, ज्ञान, शिक्षा, ये सब चीजें देखी जाती हैं। तो कुंडली के अंदर गुरु और बुध आपके अच्छे हैं तो आपको डेफिनेटली फिर चांसेस हैं कि आप डेफिनेटली एक आपकी कुंडली के अंदर एक अच्छे योग हैं teacher के। पर इसकी कुछ कंडीशन होती हैं, जो गुरु और बुध हैं वो कुंडली के अंदर कारक हो और केंद्र भाव में, धन भाव में या लाभ भाव में हो, या फिर भाग्य भाव में हो, या फिर शिक्षा भाव में। जैसे ये भाव केंद्र के हैं, पहला, चौथा, सातवां और दसवां, इस भाव के अंदर हो, या त्रिक या फिर आ, त्रिकोण भाव में हो, यानी पहला, पांचवा और सातवां, इस भाव के अंदर हो, लाभ लाभ भाव में हो या फिर धन भाव में हो, यानी कुंडली का पहला, कुंडली का दूसरा भाव, कुंडली का चौथा भाव, कुंडली का पांचवा भाव, कुंडली का सातवां भाव, कुंडली का नौवां भाव, कुंडली का दसवां भाव, कुंडली का ग्यारहवां भाव, इन भाव के अंदर गुरु और बुध होने चाहिए। जैसे मैंने एक एग्जाम्पल भी लिया है। दूसरा, गुरु या बुध की डिग्री अच्छी हो और या, या वो अपनी ऊंच की राशि में हो या फिर वो मित्र की राशि में हो। तो एक आप एक मैंने कुंडली का एग्जाम्पल लिया है, आप ये समझ सकते हैं। देखिए, ये कन्या लगन की कुंडली है। यहाँ पे बुध <clears throat> अपनी स्वयं की राशि में बैठे हुए हैं और यहाँ पे ऊंच के भी हो जाते हैं। और इनकी जो डिग्री है, डिग्री का भी ध्यान रखना, चौदह डिग्री है, यानी काफी अच्छी इनकी डिग्री है। इसी प्रकार गुरु जो है अपनी स्वयं की राशि में बैठे हैं। धनु राशि के अंदर वो स्वयं की राशि मानी जाती है, तो यहाँ पे वो अपनी खुद की राशि में बैठे हैं अठारह अंश पे। तो इस जातक की कुंडली के अंदर teacher yog बहुत अच्छी तरह से देखे जाते हैं। अगर ये थोड़ी भी मेहनत करेंगे तो इनको teacher yog या अध्यापक जो योग होता है उसकी प्राप्ति होगी होगी। साथ में बुध और गुरु के साथ हमें पांचवें भाव का भी ध्यान देखना जरूरी होता है, क्योंकि पांचवा जो भाव होता है ये बुद्धि का होता है, साथ साथ ज्ञान का होता है। तो यहाँ पे दसवीं राशि रखी है, दसवीं जो राशि होती है वो मकर, मकर के जो स्वामी होते हैं शनि, यहाँ पे अपनी ऊंच की राशि में बैठे हुए हैं। तो इस जातक की कुंडली में प्रबल चांस है teacher yog का। ये मैंने कंडीशन बता दी कि किस किस कंडीशन से देखा जाता है teacher yog. अब इसकी कुछ कंडीशन होती है जिसमें कुछ प्रभाव कम मिल सकते हैं या कैंसिलेशन के भी चांसेस हो जाते हैं। जैसे अगर ग्रह की डिग्री कम हो, यानी वो जीरो से दो, यानी बाल अवस्था या अट्ठाईस से तीस मर्त अवस्था में पड़े हो, तो फिर वो बहुत अच्छा आपको रिजल्ट नहीं देंगे। जैसे कि इन सब ग्रह की आप डिग्री देखोगे तो काफी अच्छी है, तो डिग्री अच्छी होनी चाहिए। दूसरा, सूर्य से अस्त ना हो। अगर कहीं पे भी सूर्य भी साथ में आके बैठ गए तो वो एक ना एक डिग्री के बीच अंतरकाल में वो दूसरे ग्रह को अस्त कर देते हैं। एक पार्टिकुलर डिग्री ऐसी होती है उसके डिफरेंस पे वो किसी भी ग्रह को अस्त कर सकते हैं। जैसे अगर जो बुध है, अगर यहाँ पे सूर्य बैठ गए और बुध और सूर्य के बीच में तेरह डिग्री का डिफरेंस हुआ तो यहाँ पे बुध अस्त हो जाएंगे, क्योंकि तेरह और उससे कम डिग्री पे वो बुध को अस्त कर देंगे। तो इस प्रकार अगर सूर्य भी नहीं होना चाहिए किसी भी ग्रह के साथ, और साथ में कौन कौन से ग्रह, बुध और गुरु, और जो पांचवें जो भाव होता है इसके लॉर्ड, इन तीनों ग्रह आ, के साथ सूर्य न बैठे हो। अगर बैठे भी हो तो उसको अस्त ना करें, यानी उन दोनों के बीच में डिफरेंसेस काफी हो, तो फिर कोई दिक्कत की बात नहीं। और त्रिक भाव में ना हो, बुध गुरु और पांचवें भाव के जो लॉर्ड हैं वो त्रिक भाव में ना हो। अगर ये सब कंडीशन बनती है, अगर ये सब कंडीशन बनती है, जैसे डिग्री कम है या सूर्य अस्त हो गए या फिर त्रिक भाव में हो गए जहां पे पाप ग्रह भी उन्हें देख रहे हैं, तो फिर कैंसिलेशन के चांसेस हो जाएंगे। बट अगर बुध और गुरु अपने काफी स्ट्रांग है और फिफ्थ भाव के जो लॉर्ड है वो भी काफी स्ट्रांग है, तो फिर देखा जाता है कि एक teacher yog के काफी चांसेस हो जाते हैं। तो धन्यवाद मित्रों, अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज इसे जरूर लाइक करना और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।